नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with smartness में। आज एक बहुत ही बड़ी खबर सामने आई है जो कि मध्य प्रदेश की उन्नति के लिए बहुत ज़रूरी है। जी हाँ, मध्य प्रदेश देश का पहला ऐसा राज्य बन गया है जहां पर सरकारी नौकरी नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी के द्वारा प्राप्त अंकों के आधार पर दी जाएगी। जी हाँ, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इस बात का ऐलान कर दिया है। शिक्षा और रोजगार के क्षेत्र में नए बदलावों की इस कड़ी में सरकार ने ये फैसला कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट को मंजूरी मिलने के एक दिन बाद ही लिया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का कहना है कि अभी तक अलग अलग एजेंसियां सरकारी नौकरियों के लिए टेस्ट लेती थी। देश के युवा अब एसएससी, आरआरबी और आईबीपीएस जैसी व्यक्तिगत परीक्षाओं के स्थान पर अब केवल एक ही परीक्षा देंगे और वो होगा कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट। जी हाँ, अब एक ही आवेदन, एक ही शुल्क और एक ही परीक्षा होगी। इससे न केवल परीक्षा देने वाले छात्रों का समय बचेगा, बल्कि भर्ती प्रक्रिया में भी पारदर्शिता आने लगेगी। जी हाँ, परीक्षाएं अब ऑनलाइन ही आयोजित होंगी और कोशिश की जाएगी कि हर जिले में कम से कम एक परीक्षा केंद्र जरूर हो। इस परीक्षा का स्कोर तीन साल तक के लिए मान्य होगा। अभी तक ये परीक्षाएं केवल दो ही भाषाओं में देने की इजाज़त थी, लेकिन अब इसके जरिए परीक्षार्थी को 12 भाषाओं में परीक्षा देने की इजाज़त हो गई है। जी हाँ, 12 भाषाओं में अब विद्यार्थी परीक्षा दे सकते हैं। शिवराज सिंह चौहान का कहना है कि मध्य प्रदेश को आत्मनिर्भर बनाने के इस प्रयास को लेकर सभी बहुत ही उत्सुक हैं। अब मध्य प्रदेश को आत्मनिर्भर बनाने के लिए सभी प्रयास कर रहे हैं और अब राज्य के संसाधनों को राज्य के बच्चों को ही दिया जाना अब उनकी पहली प्राथमिकता होगी। जी हाँ, तो ये थी आज की सबसे बड़ी खबर जो कि मध्य प्रदेश में सरकारी नौकरी से संबंधित थी। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching study with smartness. Please like, share and subscribe.